हेलो एवरीवन, तो आज के सीरीज में हम करेंगे फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम के रिगार्डिंग 100 क्वेश्चन की सीरीज को। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें और अगर आपको वीडियो थोड़ा भी यूजफुल लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, कंटिन्यू करते हैं हम आज की सीरीज को। फर्स्ट क्वेश्चन है, उदित उदयगिरी मंच पर रघुवर बाल पतंग, बिकसे संत सरोज सब हर्षे लोचन भृंग, दोहे में कौन सा अलंकार है? देखिए अलंकार आपको बताना है, तो इसमें राइट आंसर है रूपक अलंकार। ठीक है, उपमेय में उपमान का भेद रहित जहाँ पे आरोप होता है वहाँ पे होता है रूपक अलंकार। सेकंड क्वेश्चन है, लाल देह ला लील से अरिधर लाल लंगूर, वज्र देह दा नव दलन जय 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 कपिसूर। तो देखिए यहाँ पे वर्णों की बार बार आवृत्ति हो रही है, आप देख सकते हैं हर एक शब्द में। ठीक है, तो वर्ण की जहाँ पर बार बार आवृत्ति होती है वहाँ पे होता है अनुप्रास अलंकार। ठीक है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है देखिए हमारा मुहावरे से रिलेटेड, इसमें पूछा गया है आपसे आंखों में रात काटना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो इस मुहावरे का अर्थ होता है रात भर जागते रहना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंखें खुलना मुहावरे का क्या अर्थ है? देखिए आंखें खुलना यानी कि होश आना, ज्ञान होना, ज्ञात हो जाना या सभी उत्तर सही है। तो देखिए तीनों ही ऑप्शन इसके लिए राइट आंसर हैं, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए नीचे दिए गए प्रश्नों के शब्द के चार विकल्प में संधि विच्छेद दिया गया है, आपको जो सही संधि विच्छेद किया गया है उसको सेलेक्ट करना है। ठीक है, जन्मांतर, जन्मांतर का संधि विच्छेद होगा जन्म प्लस अंतर, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। और देखिए अगर आपसे इसमें पूछा जाए, और देखिए अगर आपसे पूछा जाए इसमें कौन सी संधि है, तो देखिए जन्म प्लस अंतर, अ प्लस अ मिलके बनाते हैं आ। ठीक है, तो इसमें है दीर्घ संधि। इसी तरीके से अगला क्वेश्चन भी है वीरोचित, इसका जब आप संधि विच्छेद करेंगे तो वीर धन उचित होगा। ठीक है, और इसमें अगर आपसे पूछा जाए कौन सी संधि है तो इसमें है गुण संधि। बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन और एट में देखिए नीचे दिए गए प्रत्येक शब्द के लिए चार विकल्प दिए गए हैं, सर्वाधिक सही शब्द का चयन कीजिए। गरिमा के लिए आपको बताना है तो राइट आंसर होगा लघिमा। ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है मंथर, मंथर के लिए आपको सही शब्द बताना है तो इसके लिए होगा तीव्र। ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सी जोड़ी में संज्ञा का सही विशेषण नहीं है? देखिए नहीं है पूछा जा रहा है। आदि, आदिम, पिता, पैतृक, मीठा, मिठाई, और उसके बाद दिया गया है दिन, दैनिक, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा option B. Question number ten है व्याकरण की दृष्टि से व्यंजन शब्द है। देखिए किस तरीके का शब्द है पूछा जा रहा है, तो व्यंजन जातिवाचक संज्ञा है। ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है देखिए जो परिश्रम करेगा वह सफल होगा, वाक्य में कौन सा सर्वनाम है? देखिए सर्वनाम पूछा जा रहा है तो इसमें सर्वनाम है संबंधवाचक। ठीक है, क्योंकि ये संबंध को दर्शाता है। ठीक है, जो परिश्रम करेगा वही सफल होगा, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी।
अगला क्वेश्चन है, आप आ गए वाक्य में कौन सा सर्वनाम है? देखिए आप आ गए, ठीक है, इसमें है मध्यम पुरुष वाचक सर्वनाम। क्यों? देखिए जहां पे आप हो, तुम हो, आपको, तू, इस तरीके के शब्दों का प्रयोग किया जाएगा, यानी कि दूसरे को व्यक्त करने के लिए किया जाएगा, तो वहां पे होगा मध्यम पुरुष सर्वनाम। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, वर्णमाला किसे कहते हैं? तो राइट आंसर है वर्णों के व्यवस्थित रूप को कहा जाता है वर्णमाला। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, मूल स्वर कितने होते हैं? तो देखिए मूल स्वर होते हैं चार, अ, ई, उ और री। ठीक है, ये जो चार हैं ये मूल स्वर हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शब्द बहुवचन है? बहुवचन आपको बताना है, तो राइट आंसर है प्राण, इसमें बहुवचन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में कौन सा शब्द पुल्लिंग है? देखिए पुल्लिंग आपसे पूछा जा रहा है, तो बुढ़ापा इसमें पुल्लिंग शब्द होगा। ठीक है, आप इनके सेंटेंस बना के भी चेक कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, आपको क्वेश्चन नंबर सेवनटीन और एटीन में दिया गया है कि तत्सम शब्द कौन से हैं। सबसे पहला है पिता, माता, भगिनी, भाभी, तो इसमें है भगिनी। देखिए तत्सम का मतलब होता है जो संस्कृति से हमने लिए हों, यानी कि ज्यों के त्यों इस्तेमाल किए हों, तो राइट आंसर हो जाएगा इसमें ऑप्शन सी भगिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मामा, मातुल, चाचा, ताऊ, तो इसमें होगा मातुल। देखिए मातुल का मतलब होता है माँ के तुल्य, या तो मामा, ठीक है, या माता का भाई, तो इसमें मातुल क्या है, तत्सम शब्द है। अगला क्वेश्चन है, रचना की दृष्टि से वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? देखिए रचना की दृष्टि से पूछा जा रहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन प्रकार के। ठीक है, तीन प्रकार के कौन कौन से होते हैं? पहला है सरल साधारण वाक्य, ठीक है, सरल भी बोला जाता है और इसी को साधारण भी बोला जाता है। दूसरा है देखिए संयुक्त वाक्य और तीसरा है मिश्र वाक्य। तो इनको तीन भागों में बांटा गया है। ठीक है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, निवेदिता संपादिका है वाक्य में विधेय अलग करें। देखिए विधेय को अलग करें आपसे पूछा जा रहा है, तो वाक्य में जो किसी विशेष के बारे में बताएगा उसे हम विधेय कहेंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा निवेदिता के बारे में बता रहा है कि संपादिका है, तो ये क्या होगा, विधेय। ऑप्शन है इसका राइट आंसर होगा। इसकी विशेषता को ये प्रकट करता है, इसलिए क्या है, विधेय है। तो देखिए ट्वेंटी तक के जो क्वेश्चन थे हमारे हिंदी से रिलेटेड थे। अब आगे जो क्वेश्चन हम कर रहे हैं अभी वो है सामान्य ज्ञान से जुड़े हुए। रीजनिंग के भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, Uttarakhand GK के क्वेश्चन भी आपको इस सीरीज में मिलेंगे, तो इसके लिए आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, मुगल कालीन भूमि व्यवस्था का विस्तृत वर्णन किस ग्रंथ में मिलता है? तो राइट आंसर है ऑप्शन सी आईने अकबरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सल्तनत काल में न्याय विभाग का वास्तविक प्रधान कौन होता था? देखिए वास्तविक प्रधान पूछा जा रहा है, तो राइट आंसर है सुल्तान। ठीक है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। ये तो दिख ही नहीं रहा, कैसे होगा ये वाला, ऐसे ही डाल दूंगी तो कोई देखेगा भी, पता नहीं यार, ये वाले सीरीज मजा नहीं आने वाला लग रहा, उसमें साफ नहीं आ रहे ना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड है, मुस्लिम लीग का प्रथम प्रथम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड है, देखिए मुस्लिम मुस्लिम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड है, मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो राइट आंसर है आगा खां। अगला क्वेश्चन दिया गया है, भारत में वर्तमान में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो राइट आंसर है 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। फ्रेंड्स इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है, जहाँ पे 8 और 8 मिलेगा यानी कि दोनों ही डिजिट में 8 8 है, इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, देखिए निम्नलिखित हिमनदों में कौन सा उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में अवस्थित है? देखिए स्थित है पूछा जा रहा है, तो राइट आंसर है मिलम हिमनद। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, क्यूसेक से क्या मापा जाता है? देखिए क्यूसेक से आपसे पूछा जा रहा है तो इससे जल के बहाव को मेजर किया जाता है, ठीक है। राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन भी देखिए साइंस से रिलेटेड है, पास्कल किसकी इकाई है? तो करेक्ट आंसर है ये दाब की इकाई है। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, पास्कल किसकी इकाई है? तो राइट आंसर है दाब। नेक्स्ट क्वेश्चन भी देखिए साइंस से रिलेटेड है, गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया? तो राइट आंसर है न्यूटन ने। अगला क्वेश्चन, एक परमाणु में नौ इलेक्ट्रॉन, नौ प्रोटॉन और दस न्यूट्रॉन है, उसकी द्रव्यमान संख्या होगी। तो देखिए द्रव्यमान संख्या निकालने के लिए आपको पता होना चाहिए कि द्रव्यमान संख्या होती है प्रोटॉन की संख्या प्लस न्यूट्रॉन की संख्या, ठीक है। तो प्रोटॉन कितने हैं इसमें नौ है, न्यूट्रॉन है दस, तो टोटल कितने हो जाएंगे उन्नीस, यानी कि जो द्रव्यमान संख्या है वो उन्नीस होगी, ठीक है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पॉजिट्रॉन किसका प्रतिकण है? तो पॉजिट्रॉन होता है इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभिक के धनावेशित होने की खोज किसने की थी? तो ये खोज की थी रदरफोर्ड ने, ठीक है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, ईईजी का प्रयोग किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है? तो देखिए ईईजी का प्रयोग किया जाता है मस्तिष्क की गतिविधियों को दर्ज करने के लिए, और जबकि ईसीजी का किया जाता है हृदय की गति को मेजर करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव रुधिर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर कितना होना चाहिए? तो राइट आंसर है 140 से 180 मिलीग्राम के मध्य होना चाहिए। अगला क्वेश्चन दिया गया है, रक्त जमने में किस तत्व की मुख्य भूमिका होती है? तो राइट आंसर है कैल्शियम की, ठीक है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, हमास मुस्लिम क्रांतिकारी संगठन है। तो देखिए ये फिलिस्तीन का एक क्रांतिकारी संगठन है मुस्लिम। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक SIDBI का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना किस समिति की सिफारिश के आधार पर की गई? तो राइट आंसर है देखिए शिवरामन समिति द्वारा। और देखिए अगर आपसे पूछा जाए कि नाबार्ड की स्थापना कब की गई थी, तो ये 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वदेशी क्रायोजेनिक इंजन की मदद से इसरो कितना वजनी उपग्रह को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करने में सक्षम है? तो राइट आंसर है 2500 केजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद्र की आत्मकथा का नाम क्या है? तो इनकी आत्मकथा का नाम है गोल। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, देखिए मार्च 2021 में जारी विश्व खुशहाली सूचकांक में एक उनचास देशों में भारत का स्थान था। तो देखिए भारत का स्थान था इसमें 139 पे, और 2022 की बात करें तो 2022 पे ये 136वें स्थान पे आया, ठीक है। और साथ ही वर्तमान में यानी कि 2023 की हम बात करें तो ये 126 नंबर पे है, ठीक है, विश्व खुशहाली सूचकांक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए शब्द किस खेल से जुड़ा हुआ है? तो राइट आंसर है ऑप्शन डी लॉन टेनिस से। अगला क्वेश्चन है, स्त्री शक्ति पुरस्कार के संदर्भ में निम्न में किसके लिए देवी अहिल्याबाई होलकर पुरस्कार दिया जाता है? तो देखिए ये वीरता और साहस के लिए दिया जाता है, ठीक है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, जीवन में विज्ञान के उपयोग को लोकप्रिय बनाने का प्रयत्न करने वाले लोगों को यूनेस्को द्वारा निम्नलिखित में कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी कलिंग पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित फुल फॉर्म में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? सी ए ए नागरिक संशोधन कानून, एन आर सी राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर, एम पी आर राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर। तो देखिए ये एक भी मैच नहीं कर रहे हैं, ठीक है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उर्दू के मशहूर शायर मिर्जा गालिब का वास्तविक नाम क्या था? तो राइट आंसर है असदुल्ला खां, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए तानसेन का वास्तविक नाम क्या था? तो राइट आंसर है रामतनु पांडे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, पैगंबर सम्राट का जन्म कब हुआ था? तो राइट आंसर है पाँच सौ सत्तर ईस्वी में हुआ था। अगला क्वेश्चन दिया गया है, तोता ए हिंद के उपनाम से कौन जाने जाते हैं? तो ये कहा जाता है अमीर खुसरो को, ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज का प्रारंभिक नाम क्या था? ब्रह्म समाज, आत्मी सभा, ए और बी दोनों धर्म सभा। तो देखिए इससे जाना जाता था ब्रह्म समाज और आत्मी सभा दोनों नामों से, ठीक है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तत्व रंजनी सभा, तत्व बोधिनी सभा एवं तत्व बोधिनी पत्रिका से संबंधित कौन है? तो राइट आंसर है देवेंद्रनाथ टैगोर, ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए बांगो सागर किस देश की सेनाओं के बीच युद्ध अभ्यास का नाम है? तो राइट आंसर है भारत और बांग्लादेश की। अगला क्वेश्चन है, रीजनिंग से रिलेटेड किसी खास कोड में वैन को वी जी एफ ओ लिखा जाता है तो उसी कोड में पुलिस को कैसे लिखा जाएगा? तो देखिए आपको दिया गया है वैन, ठीक है, वैन को क्या लिखा जा रहा है? वी जी एफ ओ, ठीक है। आप सबसे पहले देखिए डब्ल्यू से माइनस वन करेंगे तो आपको वी मिलेगा, इसी तरीके से एच से माइनस वन करेंगे जी मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए ई में आपको प्लस वन करना है एफ मिलेगा, और एन में आप प्लस वन करेंगे तो ओ मिलेगा, ठीक है। तो ये सीरीज हमको इस तरीके से मिलेगी। इसी तरीके से जब आप पुलिस को लिखेंगे तो आपको ये सीरीज मिलेगी O N K J D F, ठीक है, बी वाली सीरीज आपको इसमें मिलेगी। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका बी। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में अंग्रेजी वर्णमाला के बाएं से अठारहवें अक्षर के बाएं से दसवां अक्षर कौन सा होगा? देखिए बाएं से पूछा जा रहा है आपसे, आप चेक करेंगे सबसे पहले। इसके लिए अगर आपको इजोटी वाली ट्रिक याद होगी तो आपको थोड़ा आसानी होगी क्वेश्चंस को सॉल्व करने में, ठीक है। ई की जो पोजीशन होती है इंग्लिश अल्फाबेट में पांचवें नंबर पे है, जे की है दसवें नंबर पे, ओ की पंद्रहवें नंबर पे होती है, टी की बीस नंबर पे और वाई की होती है पच्चीसवें नंबर पे, ठीक है। इससे क्या होगा कि इनके बीच जितने भी अल्फाबेट हैं उनका आपको सीक्वेंस याद रहेगा, ठीक है। तो टी अगर बीसवें नंबर पे है तो अठारहवें नंबर पर कौन सा अल्फाबेट हो जाएगा, आर हो जाएगा।
अब आपसे क्या कहा जा रहा है, अठारहवें अक्षर के बाएं से दसवां अक्षर। आप सबसे पहले अठारहवें अक्षर के बाएं दसवां अक्षर की ओर जाएंगे, ठीक है। तो बाएं इस साइड हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, तो यहाँ पे आएगा एच, ठीक है। अब आपसे क्या पूछा जा रहा है, दसवां अक्षर कौन होगा, तो एच क्या हो जाएगा, दसवें नंबर पे होगा, तो यही इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए ब्लड रिलेशन से रिलेटेड। राजन सचिन का भाई है और मानिक राजन का पिता है, जगत प्रिया का भाई है और प्रिया सचिन की पुत्री है। तो आपको इसमें बताना है कि जगत का चाचा कौन है, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन रिपीट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका ब्लड रिलेशन से रिलेटेड है। राजन सचिन का भाई है और मानिक राजन का पिता है, जगत प्रिया का भाई है और प्रिया सचिन की पुत्री है। तो आपको बताना है कि जगत का चाचा कौन है, ठीक है। यहाँ पे ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ठीक है, ये वाली लाइन रिपीट हुई है इसमें। तो आपको बताना है कि जगत का चाचा कौन है। तो सबसे पहले देखिए जगत, प्रिया और जगत दोनों भाई बहन हैं। प्रिया सचिन की पुत्री है तो हम सचिन वाली जनरेशन को ऊपर कर देते हैं। अब जब प्रिया सचिन की पुत्री है तो जगत के जो पिता होंगे वो भी सचिन ही होंगे, ठीक है, क्योंकि ये दोनों भाई बहन हैं। इसके बाद आपसे कहा जा रहा है कि राजन सचिन का भाई है। देखिए राजन जो है सचिन का भाई, ठीक है, तो ये दोनों इस जनरेशन में हो जाएंगे, ये दोनों भाई हैं और ये सचिन के बच्चे हैं जगत और प्रिया। अब आपसे पूछा जा रहा है कि जो जगत है इसका चाचा कौन है, तो राइट आंसर हो जाएगा राजन, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन भी देखिए ब्लड रिलेशन से ही रिलेटेड है, आप इसको सॉल्व करेंगे। शोभा आशीष की भतीजी है, प्रिया आशीष की माँ है, कमला प्रिया की माँ है, हरि कमला का पति है, कृष्णा हरि की सास है, शोभा का हरि से क्या संबंध है। तो आपको देखिए इनको जनरेशन में मेंशन करना है। अगर आप जनरेशन में मेंशन कर लेंगे तो आप आसानी से इन क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसकी परनातनी होगी ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के रिगार्डिंग, ठीक है। निम्नलिखित ठंडे जलकुंडों में कौन सुमेलित नहीं है। देवकुंड उत्तरकाशी सही दिया गया है, दूसरा है देवी कुंड बागेश्वर, ये भी सही है, तीसरा है नंदी कुंड रुद्रप्रयाग, ये भी सही है, चौथा आपको दिया गया है नंदा कुंड टिहरी। देखिए टिहरी में नहीं बल्कि ये बागेश्वर से लगभग 160 किलोमीटर आगे सुंदर ढूंगा ग्लेशियर है, वहां पर ये स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित गर्म कुंडों में कौन सुमेलित नहीं है पूछा जा रहा है। सूर्य कुंड यमुनोत्री, तप्त कुंड बद्रीनाथ, गंगनानी उत्तरकाशी, भाप कुंड रुद्रप्रयाग। तो देखिए भाप कुंड जो है ये तपोवन जोशीमठ चमोली में स्थित है, ठीक है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ताल में गांधी जी की अस्थियां विसर्जित की गई थी? तो राइट आंसर है सुरवदी ताल में। अगला क्वेश्चन है, किस ताल को कंकाली ताल के नाम से जाना जाता है? तो रूपकुंड को जाना जाता है कंकाली ताल के नाम से। क्वेश्चन नंबर 65 है, जून 2020 में उत्तराखंड का सबसे बड़ा जैव विविधता पार्क खोला गया। तो राइट आंसर है हल्द्वानी में खोला गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड का पहला रामसर स्थल बना। देखिए रामसर स्थल बना सबसे पहला आसन कंजर्वेशन रिजर्व, ठीक है। ये जो कंजर्वेशन है ये भारत का अड़तीसवां रामसर स्थल बना। रामसर स्थल यानी कि मतलब वेटलैंड, ठीक है। और 21 जुलाई 2020 को इसको रामसर स्थल घोषित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेगार आंदोलन कब और कहाँ प्रारंभ हुआ? तो राइट आंसर है वर्ष 1921 में बागेश्वर से हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्मोड़ा में हैप्पी क्लब की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो देखिए इसकी स्थापना 1903 में गोविंद वल्लभ पंत जी द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंदाकिनी नदी किस जल प्रवाह से संबंधित है? तो राइट आंसर है अलकनंदा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी नदी केदारनाथ से रुद्रप्रयाग तक बहती है? तो राइट आंसर है मंदाकिनी नदी। अगला क्वेश्चन दिया गया है, गढ़वाल का सबसे बड़ा और गहरा ताल कौन सा है? तो राइट आंसर है सहस्त्र ताल। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, देखिए सरयू से पनार नदी कहाँ पर मिलती है? तो ये मिलती है काकरी पे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, राज्य में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर खेती की जाने वाली दो फसलें हैं, तो सबसे ज़्यादा गेहूं और चावल का उत्पादन किया जाता है, ठीक है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस फसल की खेती राज्य के पहाड़ी क्षेत्रों में की जाती है? तो राइट आंसर है झोंगरा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, राज्य में सर्वाधिक कृषि योग्य भूमि है। देखिए कौन से जनपद में सबसे ज्यादा कृषि योग्य भूमि है पूछा जा रहा है, तो राइट आंसर है उधम सिंह नगर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में सबसे कम कृषि योग्य भूमि है, तो रुद्रप्रयाग जिले की जो भूमि है वो सबसे कम कृषि योग्य है, ठीक है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झाल विणाई दारमा मुरियो क्या है? तो ये कुमाऊं के वाद्य यंत्र हैं, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, हरेला क्या है? तो ये एक त्योहार है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंदा राजा तीर्थ यात्रा में कासुआ से होमकुंड की दूरी तय की जाती है, वह कितनी है? तो राइट आंसर है 280 किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, देखिए बगवाल मेला किस स्थान पर लगता है? तो ये मेला देवीधुरा में आयोजित किया जाता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, 2011 के अनुसार सर्वाधिक दस की वृद्धि वाला जिला कौन सा है? देखिए जनगणना के रिगार्डिंग भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, तो 2011 की जनगणना के अनुसार 10 की वृद्धि वाला जिला इनमें से है उधम सिंह नगर। क्वेश्चन नंबर 82 है, 2011 के अनुसार राज्य के कितने जिलों की जनसंख्या 10 लाख से अधिक है? देखिए 10 लाख से अधिक पूछा जा रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार, तो राइट आंसर है ऑप्शन बी 3 जिलों की। क्वेश्चन नंबर 83 है, देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य के कितने जिलों की साक्षरता राष्ट्रीय औसत से कम है? देखिए राष्ट्रीय औसत से कम है पूछा जा रहा है, तो राइट आंसर है ऑप्शन डी शून्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वसंत के आगमन का त्योहार है। देखिए वसंत आगमन का पूछा जा रहा है, तो राइट आंसर है फूलदेई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पत्रिकाओं व निकलने के स्थान में कौन सुमेलित नहीं है? तो कौन सा मैच नहीं कर रहा है बताना है आपको। पर्वतजन देहरादून सही है, पहाड़ नैनीताल से ये भी सही है। आज का पहाड़ पिथौरागढ़ से ये भी सही है। युगवाणी हरिद्वार दिया गया है तो ये राइट नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन डी क्या है, करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 88 है, निम्नलिखित पत्रों व निकलने के स्थानों में कौन सा सुमेलित नहीं है। देखिए अब पत्र पूछे गए हैं, ठीक है। गढ़वाल है देहरादून, उत्तराखंड दर्पण उधम सिंह नगर, नेक्स्ट है कर्मभूमि टिहरी, देखिए कर्मभूमि टिहरी से नहीं निकलता, अनिकेत है गोपेश्वर, बाकी सब सही है तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कर्मभूमि टिहरी गलत ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है, भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक स्थापित है, तो देखिए ये स्थापित है केदारनाथ में, ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटी है, उत्तराखंड के किस हिल स्टेशन को पहाड़ों की रानी कहा जाता है, तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए मसूरी को। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी वन है, देखिए निम्नलिखित में कौन पंच प्रयागों में सम्मिलित नहीं है, तो देखिए पंच प्रयागों में आते हैं देवप्रयाग, ठीक है, दूसरा है रुद्रप्रयाग, तीसरा है नंद प्रयाग, विष्णु प्रयाग और कर्णप्रयाग। तो इसमें जो केशव प्रयाग है ये पंच प्रयागों में सम्मिलित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, कौन मंदिर बारह ज्योतिर्लिंगों से सम्मिलित है। देखिए बारह ज्योतिर्लिंगों से सम्मिलित पूछा जा रहा है तो राइट आंसर है केदारनाथ। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, तो सबसे ज्यादा जैव विविधता पाई जाती है शांत घाटी में। अगला क्वेश्चन है, जैव विविधता का अर्थ है। देखिए जैव विविधता का अर्थ पूछा गया है तो राइट आंसर है एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप और जंतु एक साथ रहते हैं, एक साथ निवास करते हैं, ठीक है, वही क्या है, जैव विविधता है। अगला क्वेश्चन है, जैव विविधता के नाश के कारण है। देखिए नाश का कारण पूछा जा रहा है, जीवों के प्राकृतिक आवास की कमी, पर्यावरणीय प्रदूषण, वनों का नाश, तो ये सभी इसके लिए करेक्ट आंसर होंगे, ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा त्योहार थारू स्त्रियों का सर्वाधिक प्रिय त्योहार है, तो करेक्ट आंसर होगा option D Nag Panchami. Next question है, पूर्व सैनिकों को राज्य सेवा के समूह ग व घ में कितने प्रतिशत आरक्षण की सुविधा प्राप्त है। देखिए समूह ग और घ में पूछा जा रहा है तो राइट आंसर है पांच प्रतिशत की सुविधा प्रदान है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, अनंत चौदस पर्व में किसकी पूजा की जाती है, तो इसमें की जाती है भगवान विष्णु की पूजा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट और आज का लास्ट क्वेश्चन है, किशोरियों के विकास हेतु राज्य में सबला योजना चलाई जा रही है। देखिए राज्य में पूछा जा रहा है, ठीक है, संपूर्ण भारत में दो हज़ार ग्यारह में चली थी और बात करें हमारे राज्य की तो दो हज़ार दस से इस योजना की शुरुआत की गई है।
तो फ्रेंड्स ये तो थे आज के सीरीज के हंड्रेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आप सभी के साथ इस प्रैक्टिस सेट के माध्यम से मैंने शेयर किए। I hope कि आप सभी के लिए सीरीज हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें। Thanks for watching.